मेरे साथियों, आज जो अभी हम यहाँ पर जो बारी को पूरी तरह से इसको जोत करके मैंने भुरभुरी कर दिए और पूरी तरह से प्लेन कर दिए हैं। और यहाँ पर अभी इसको हम आज अभी मिर्च के पौधे को लगाने वाले हैं, तो वो किस तरह से लगाएंगे आप लोग को दिखाएंगे। और ये जो रस्सी देख रहे हैं, इस रस्सी के ज़रिए मैं इसको लाइन को खींचेंगे और ताकि वो इधर उधर ना हो जाए, इसी वजह से इस रस्सी को रस्सी को लाए हैं। और रस्सी के ज़रिए उनको यहाँ पर रोपने के लिए, मिर्च की पौधे को रोपने के लिए एकदम सेम टू सेम इस रस्सी के ज़रिए हम वहाँ पर गड्ढा करेंगे और वहाँ पर बीज यानी पौधे को रोपण करेंगे। तो मैंने मिर्च के पौधे को आप लोगों को दिखाए थे, तो अभी उसको मैं वहाँ से उखड़ करके लाएंगे यहाँ पर, यानी कि ट्रांसप्लांट करेंगे आज। तो आप लोग वीडियो पे बने रहिए और किस तरह से वो लगाएंगे, किस तरह से लाइन को खींचते हैं, आप लोग ज़रूर से देखिएगा, जो कि बहुत ही इम्पोर्टेंट हो। बरसात में लगाया हुआ मिर्च बहुत ही महंगी बिकती है, ताकि आप लोग भी इस तरह की मिर्च लगाइए और आप लाखों रुपया कमाएं। तो आप लोग वीडियो पे शुरू से एंड तक ज़रूर बने रहिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। मैं बोल रहा हूँ सनी और आप लोग देख रहे हैं Sani chassa official और Sani chassa official पे सभी किसान साथियों को स्वागत करते हैं। मेरे साथियों, अभी जो ये मिर्च अभी ट्रांस यहाँ से उखड़ रहे हैं और यही मिर्च जो अभी वहाँ पर ट्रांसप्लांट करेंगे, तो आप लोग वीडियो पे बने रहिए। जैसे यहाँ बड़ा बड़ा मेरा मिर्च का पौधे हो चुके हैं, करेंगे पहले जो इस बेड वाला सबसे पहले हम ट्रांसप्लांट करेंगे। तो आप लोग ज़रूर से वीडियो पे बने रहिए, अब ही ज़रूर देखिए, बहुत ही इंटरेस्ट और इससे बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। तो आप लोग ज़रूर ध्यान से देखिए और शुरू से एंड तक देखिए, क्योंकि बीच अगर आप वीडियो को स्किप करते हैं तो इसमें बहुत कुछ छूट सकते हैं जानकारी के लिए। तो भी बारी आ चुके हैं और इस रस्सी को मैंने खींच दिए हैं। तो अब इसमें लाइन खींचेंगे, तो आप लोग देखिएगा किस तरह से लाइन खींचेंगे। और रस्सी के ज़रिए इसको खींचें और इस गेता से किए हैं। तो आप लोग ये लाइन को देख सकते हैं, यहाँ से बहुत ही सीधा सीधा लाइन मैंने खींचे। ये यहाँ पर कितना लाइन हुआ, सिक्स लाइन है और सिक्स लाइन थोड़ा लंबा है और इसी के ज़रिए मैं यहाँ पर गड्ढा करेंगे और यहाँ पर ये मिर्च की पौधे को रोपेंगे।
अभी इस इसको फिर से मैं इधर से ऐसा ऐसी यानी कि इस तरह से इसकी क्रॉस मल्टीप्लाई के ज़रिए मैं इसको फिर से लाइन खींचेंगे, दिखाएंगे और उसके जहाँ जहाँ इस लाइन पे क्रॉस करेंगे वहीं वहीं पौधे का रोपण करेंगे। तो आप लोग एकदम ध्यान से देखिएगा। तो चलिए आप, आप लोग वीडियो पे बने रहिए। मेरे साथियों, आप लोग ये क्रॉस लाइन देख सकते हैं, इस तरह से मैंने क्रॉस किए हैं और इसी क्रॉस जहाँ जहाँ लाइन पर क्रॉस हुआ है वहाँ वहाँ पौधों को रोपण करेंगे, मिर्च के पौधों को। तो आप लोग ज़रूर से देखिए, यहाँ से वहाँ तक इस तरह से लाइन खींचे और उसको लाइन क्रॉस किए हैं, दोनों तरफ से लाइन खींचे हैं। यानी कि ये जो अगर आप लोग को बताएं ये कितना कितना फीट, डेढ़ फीट डेढ़ फीट के दूरी पर मैंने ये लाइन खींचे हैं दोनों तरफ से। इधर लंबाई चौड़ाई भी, यानी दोनों तरफ लंबाई में भी डेढ़ फीट और चौड़ाई में भी डेढ़ फीट लाइन खींचे हैं। यानी उससे क्या होंगे, यानी कि जो पौधे का जर्मिनेशन होगा तो वो उनका डाल सब थोड़ा फैल करके वो बड़ा होगा तो बेहतर रहेगा, जिसके वजह से मैंने डेढ़ डेढ़ फीट में इसको <clears throat> रोपण के लिए मैंने लाइन खींचे हैं। तो किस तरह से रोपते हैं और उसी क्रॉस पर मैंने गड्ढा करेंगे और वहाँ पर पौधा रोपण करेंगे। तो आप लोग वीडियो को मेरे साथियों, अभी जो ये पौधे अभी तुरंत रोपे हैं, इस तरह से रोपे हैं जो कि जहाँ जहाँ क्रॉस लाइन हुआ है वहाँ पर, जैसे अभी यहाँ पर रोप रही है जिस तरह से, इसी तरह से रोपना है पूरा यहाँ तक। तो आप लोग वीडियो पे बने रहिए एंड तक, दिखाते हैं किस तरह से इसको रोप के क्लियर करते हैं। और <clears throat> सेम आप लोग भी इस तरह की खेती कर रहे हैं तो सेम इस तरह से पौधा रोपण कीजिए। इसको रोप करके क्लियर करते हैं और आप लोग को दिखाएंगे किस तरह से क्लियर करते हैं। तो इसमें बहुत ही कम बजट से और इसको जो रोपाई करते हैं दो विधि से भी किया जाता है, एक बेड बनाकर, एक ऐसे ही लाइन खींचकर। तो मैंने एकदम कम बजट में ही इसको मैं रोपण कर रहा हूँ। घर का पौधे हैं, घर में नर्सरी किए थे। और ऐसा भी है जो कि पहले बेड बनाया जाता है और उस पर मिर्च का रोपण करते हैं, तो वो भी ठीक है और ये भी कोई दिक्कत नहीं है। और इसमें भी बाद में जब ये जीवित हो जाएगा तो इसके बाद इसको मैं बेड बना करके आप लोग को दिखाएंगे। तो आज के जो वीडियो है इसमें पौधा रोपण दिखा रहे हैं, तो आप लोग क्लियर करके इसको दिखाएंगे। मेरे साथियों, आप लोग देख सकते हैं ये मिर्च का जो रोपाई क्लियर कर चुके हैं, आप लोग यहाँ से देख देख पा रहे हैं। और ये मिर्च का पौधे जो है जो रोपण किए हैं ये आपका डेढ़ फीट यानी लंबाई में भी डेढ़ फीट और चौड़ाई में भी डेढ़ डेढ़ फीट में ये रेखा खींचे और उस पर पौधे, मिर्च के पौधे को हम रोपण किया है। यानी डेढ़ बाय डेढ़ में ही दोनों तरफ से डेढ़ फीट या डेढ़ फीट में हम रोपण किए हैं। आप लोग देख सकते हैं बहुत ही शानदार है। आज ही इस तरह से मैंने रोपण करके, रोपाई करके क्लियर कर दिए हैं और देखते हैं इसका जर्मिनेशन किस तरह से होता है और जो इसका जो बेड बनाएंगे वो आप लोग को अगले पार्ट में दिखाएंगे। तो आज की जो टॉपिक्स था कि मिर्च के पौधे को किस तरह से मैंने ट्रांसप्लांट किए और आप लोग देख पा रहे हैं यहाँ पर बड़े-बड़े पौधे हो चुके हैं। ये दो महीने के मिर्च के पौधे हैं। और तो चलिए आज की वीडियो में अगर आप लोग इस Sani chassa official YouTube channel को आप लोग सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो आप लोग इस चैनल को आप लोग ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिए और बेल घंटी को ऑल में सेलेक्ट कीजिए ताकि नई वीडियो अपलोड करने पर नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे और आप इसके बारे में नई खबर मिल सके। तो साथियों, इस वीडियो पे मैं बहुत ही अच्छे अच्छे वीडियो अपलोड करते हैं, आप लोग ज़रूर देखिए और अधिक से अधिक किसान साथियों तक आप लोग शेयर कीजिए। और इस तरह की कुछ दिक्कतें आती ही होगी आप लोग को या इस तरह की खेती करने चाह रहे हैं तो आप लोग ज़रूर से इस तरह की वीडियो को देखें और आप लोग कुछ त्रुटि आ रहे हैं तो आप लोग comment में ज़रूर बताइएगा। तो चलिए आज की वीडियो यहीं अंत करते हैं। धन्यवाद।